फ्रेंड्स, class 12th के फिजिक्स में आज हम लोग magnetism चुम्बकत्व एनसीईआरटी फिजिक्स का पांचवा चैप्टर है चुम्बकत्व, उसके इंपॉर्टेंट objective क्वेश्चन और आंसर को देखेंगे। जी हाँ दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहे, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे जो आपके एग्जामिनेशन 2023 में पूछे जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, यल लंबाई के एक स्टील के तार का चुंबकीय आघूर्ण यम है, इसके एक अर्धवृत्ताकार चाप में मोड़ा जाता है तथा चुंबकीय आघूर्ण होगा। ये क्वेश्चन देखिए दोस्तों 2018 में पूछा हुआ है। ऑप्शन ए है यम, ऑप्शन बी है two M L, option C है यम बटा यल और ऑप्शन डी है टू यम बटा पाई। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी टू यम बटा पाई। दूसरा क्वेश्चन है, ध्रुव प्रबलता का मात्रक है। ऑप्शन ए है ampere metre square, option B है एम्पियर मीटर, ऑप्शन सी है एम्पियर प्रति मीटर और ऑप्शन डी है एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर। तो सही आंसर होगा दो दोस्तों बी एम्पियर मीटर। तीसरा है, चुंबकीय आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या होगा? ऑप्शन ए है एम्पियर मीटर, ऑप्शन बी है ampere metre square, option C है एम्पियर प्रति मीटर और ऑप्शन डी है एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर। तो सही आंसर होगा option B ampere metre square. चौथा क्वेश्चन है, चुंबकीय आघूर्ण एक, ऑप्शन एक अदिश राशि है, बी सदिश राशि है, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी चुंबकीय आघूर्ण जो है सदिश राशि और इसकी दिशा साउथ टू नॉर्थ होती है, यानी कि दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए पांचवा है, चुंबकीय आघूर्ण की दिशा। ऑप्शन ए है उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर, ऑप्शन बी है दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर। तो ऑप्शन यही जो है बी सही हो जाएगा। आपको ऊपर चार नंबर का जो क्वेश्चन था उसमें भी बता रहे थे कि चुंबकीय आघूर्ण का जो दिशा होता है वो दक्षिण ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर होती है, इसलिए ऑप्शन बी सही होगा। छठा क्या है, निम्नलिखित में से कौन चुंबकीय द्विध्रुव का मात्रक नहीं है? ऑप्शन ए है एम्पियर प्रति मीटर, बी है टेस्ला प्रति जूल, यही ऑप्शन सही हो जाएगा बी टेस्ला प्रति जूल जो है वो द्विध्रुव का मात्रक नहीं है। सातवां क्वेश्चन है, चुंबकीय प्रेरण है। ऑप्शन ए है एक अदिश राशि, ऑप्शन बी है एक सदिश राशि, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा एक सदिश राशि है चुंबकीय प्रेरण, यानी ऑप्शन बी हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या है? ऑप्शन ए है बीबर, <clears throat> ऑप्शन बी है बेबर बटा मीटर एम्पियर, ऑप्शन सी है बेबर बटा मीटर एम्पियर और ऑप्शन सी है बेबर प्रति मीटर स्क्वायर। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी बेबर प्रति मीटर स्क्वायर। नौवां क्वेश्चन है, एक छोटे चुंबक यानी चुंबकीय द्विध्रुव के कारण आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र समानुपाती होता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी आर माइनस थ्री। अगला क्वेश्चन देखिए दस में, चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता सबसे अधिक कहाँ होती है? ऑप्शन ए है चुंबक के केंद्र पर, बी है चुंबक के ध्रुवों पर, सी है अनंत पर और डी है इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी चुंबक के ध्रुव पर जो है सबसे अधिक चुंबकीय क्षेत्र का प्रबलता होता है। ऑप्शन बी है चुंबकीय अक्ष पर दंड चुंबक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की दिशा उसके चुंबकीय आघूर्ण के विपरीत होगी। ऑप्शन बी है चुंबकीय आघूर्ण के अनुप्रस्थ होगी। ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा बी चुंबकीय आघूर्ण के अनुप्रस्थ होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बारह में देखिए, चुंबकीय अक्ष के अगर लंबवत दंड चुंबक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की दिशा देखेंगे तो वो चुंबकीय आघूर्ण के विपरीत हो जाएगा।
ऑप्शन ए हो जाएगा सही। तेरह में है एक लघु दंड चुंबक की अक्षीय स्थिति तथा निरक्षीय स्थिति में इसके केंद्र से समान दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र के तीव्रताओं का अनुपात होता है। तो अब देखिए दंड चुंबक के कारण जो अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र होता है वो होता है म्यू नोट बटा फोर पाई, फिर से <clears throat> म्यू नोट बटा four pi into two M बटा आर क्यूब, ये होता है अक्षीय में, और बटा करेंगे यानी अनुपात के लिए निरक्षीय में तो हो जाएगा म्यू नोट बटा फोर पाई एम बटा आर क्यूब. तो देखिए four pi mu naught four pi mu naught cut जाएगा, एम बटा आर क्यूब कट जाएगा तो दो बटा एक बचेगा, यानी कि दो अनुपात एक इसका आंसर होगा दोस्तों। तो ऑप्शन जो है तेरह का हो जाएगा बी, दो अनुपात एक सही। इसको आप जो है नोट कर लीजिएगा। चौदह में है दो दंड चुंबकीय जो समान आघूर्ण तथा विभिन्न चुंबकीय लंबाई रखते हैं, निरक्षीय स्थिति में केंद्र से समान दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र होगा। ऑप्शन ए है समान होगा, ऑप्शन बी छोटे लंबाई वाले चुंबक का अधिक होगा, ऑप्शन सी बड़े लंबाई वाले चुंबक का कम होगा, डी इनमें से कोई नहीं। तो जो छोटा चुंबक रहेगा लंबा में उसका चुंबकीय आघूर्ण अधिक होगा, चुंबकीय क्षेत्र अधिक होगा, यानी कि ऑप्शन जो है बी सही हो जाएगा। पंद्रह में है निरक्षीय स्थिति में किसी चुंबक के कारण विभव का मान कितना होगा। तो निरक्षीय स्थिति में किसी चुंबक के कारण विभव का मान जो है वो शून्य हो जाएगा, ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सही। इसका फॉर्मूला हो जाएगा म्यू नोट बटा four pi P cos theta बटा आर क्यू. कॉस थीटा का मान नब्बे रखेंगे निरक्षीय स्थिति के लिए तो कॉस नब्बे जीरो होगा, इसलिए वो शून्य आ जाएगा। तो इसका आंसर जो है बी हो जाएगा पंद्रह का सही। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे सोलह में, यल लंबाई यल लंबाई के तार में आई एम्पियर का धारा प्रवाहित हो रहा है, इसे मोड़कर वृत्ताकार बनाया गया है, तब इसके चुंबकीय आघूर्ण का मान कितना होगा। ऑप्शन ए दिया हुआ है I L बटा फोर पाई, बी दिया हुआ है I L बटा टू पाई, सी दिया हुआ I L square बटा फोर पाई स्क्वायर और सी दिया हुआ है, डी दिया हुआ है I L square बटा फोर पाई। तो सही आंसर होगा डी, I L square बटा फोर पाई। सत्रह में एक वृत्तीय लूप का चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण यम है, यदि धारा लूप की त्रिज्या अधिक कर दी जाएगा तो चुंबकीय आघूर्ण कितना हो जाएगा, यम बटा फोर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो है इसका सी हो जाएगा दोस्तों सही। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे अठारह में क्या पूछा है, दंड चुंबक के आघूर्ण का सूत्र capital M equal to small M Guna to L में स्मॉल एम प्रतीक है। तो देखिए ये जो स्मॉल एम होता है वो ध्रुवीय प्रबलता होता है और टू एल चुंबकीय लंबाई होता है। तो स्मॉल एल जो पूछ रहा है वो चुंबक ध्रुव ध्रुव प्रबलता हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो है डी हो जाएगा सही। उन्नीस में है आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन दिया हुआ है ई आवेश इसका समरूप चाल भी से चल रहा है, तो इसका चुंबकीय आघूर्ण कितना होगा। तो देखिए आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर कोई इलेक्ट्रॉन अगर समरूप चाल भी से चलता है तो उसका चुंबकीय आघूर्ण ई भी आर बटा टू होता है, यानी हाफ ई भी आर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस में, यम चुंबकीय आघूर्ण वाले छड़ चुंबक को दो समान टुकड़ों में तोड़ा जाता है तो प्रत्येक नए टुकड़े का चुंबकीय आघूर्ण कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा, नहीं एम बटा टू हो जाएगा, नहीं ऑप्शन बी हो जाएगा सही, एम बटा टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक इलेक्ट्रॉन परमाणु नाभिक के चारों ओर जीरो दशमलव पाँच एंगस्ट्रम त्रिज्या की कक्षा में परिक्रमण करता है। यदि इसका परिक्रमण आवृत्ति दस पर पावर दस हर्ज है तो इसका तुल्य चुंबकीय आघूर्ण होगा। अब देखिए ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है ये गलत क्वेश्चन दिया हुआ है। इस क्वेश्चन के अनुसार अगर इसमें सभी ऑप्शन देखेंगे तो इसमें कोई नहीं होगा, ऑप्शन डी हो जाएगा सही। लेकिन अगर यहाँ पर हम लोग जो है दस पे पावर दस मिलियन हर्ज कर देते हैं आवृत्ति को, तब जो है आंसर ऑप्शन ए आ जाएगा सही। ठीक है, तो इस प्रकार से आप इसको देखिएगा, जो है ये क्वेश्चन में मिस प्रिंट हुआ है। अगर मिलियन हर्ज है तो ऑप्शन ए सही रहेगा, एक दशमलव दो छः गुना दस पावर तेईस एम्पियर मीटर स्क्वायर। चलिए बाईस में देखते हैं, हाइड्रोजन परमाणु के एक इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर पाँच गुना दस पावर माइनस ग्यारह मीटर त्रिज्या के कक्षा में दो गुना दस पावर छः मीटर प्रति सेकंड की चाल से गति करता है, तब इसका चुंबकीय आघूर्ण होगा। देखिए इसके पहले हम लोग जो है <clears throat> क्वेश्चन नंबर उन्नीस आप देखिएगा, objective में बताए थे कि आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर इलेक्ट्रॉन समान चाल भी से घूमता है तो उसका चुंबकीय आघूर्ण होता है ई भी आर बटा टू। तो अगर यहाँ पर भी ई भी आर बटा टू करेंगे तो इलेक्ट्रॉन का मान रख देंगे, भी दिया हुआ है देखिए दो गुना दस पावर छः मीटर प्रति सेकेंड और आर दिया हुआ है पाँच गुना दस पावर माइनस ग्यारह और बटा दो करेंगे तो इसका जो आंसर मिलेगा आपको ऑप्शन बी मिलेगा सही, आठ गुना दस पावर माइनस चौबीस आ जाएगा एम्पियर मीटर स्क्वायर। तो ऑप्शन जो है इसका बी सही मार लीजिएगा आप लोग, देख लीजिएगा इसको हल करके उतना आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तेईस में, किसी चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण तथा चुंबक ध्रुव प्रबलता 0.05 एम्पियर मीटर स्क्वायर था 0.5 एम्पियर मीटर है तो चुंबक का चुंबकीय लंबाई होगा। अब देखिए इसके पहले आप 17 नंबर वाला 18 नंबर वाला क्वेश्चन देखिएगा, उसमें फॉर्मूला बताया हुआ है चुंबकीय आघूर्ण M equal to M small Guna to L, to L चुंबकीय लंबाई होता है, यही हमसे पूछा गया। तो टू एल इक्वल टू क्या हो जाएगा, कैपिटल एम बटा स्मॉल एम। अब कैपिटल एम का मान कितना है 0.05 एम्पियर मीटर स्क्वायर और स्मॉल एम का मान है 0.05, इसको डिवाइड करेंगे तो 0.1 आएगा। इसमें कोई ऑप्शन दिया हुआ ही नहीं है 0.1, 0.12 है दिया हुआ, तो इसको अगर हम करेक्शन करेंगे तो 0.1 जो है यानी कि बी का ऑप्शन जो है वो सही आएगा, 0.1 मीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे 24 में। 24 में पूछा है एक छोटे छर चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण एक दशमलव दो पाँच एम्पियर मीटर स्क्वायर है, इसके अक्ष पर चुंबक के केंद्र से 0.5 मीटर की दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र होगा। तो देखिए एक छोटे छर चुंबक के कारण चुंबकीय क्षेत्र का मान जो अक्ष अक्षीय रेखा पर होता है वो होता है B equal to mu naught बटा फोर पाई टू एम बटा आर क्यूब. अब इसमें सबका मान रखिएगा, म्यू नोट का मान फोर पाई गुना दस पावर सात माइनस में टू और यम का मान दिया हुआ है एक दशमलव दो पाँच और बटा आर की बनी जीरो पॉइंट फाइव का क्यूब। इसको अगर आप लोग हल करिएगा तो इसका जो सही आंसर आएगा दो गुना दस पे पावर माइनस छः न्यूटन एम्पियर मीटर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, दो दस दो गुना दस पावर माइनस छः न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पच्चीस में क्या है, एक छर चुंबक को दो बराबर भागों में इस प्रकार बांटा जाता है कि प्रत्येक चुंबक की लंबाई में परिवर्तन ना हो, तब प्रत्येक टुकड़े का चुंबकीय आघूर्ण होगा यदि पूर्व का चुंबकीय आघूर्ण 48 एम्पियर मीटर स्क्वायर है। तो देखिए इसका सही आंसर होगा बी, 24 एम्पियर मीटर स्क्वायर। छब्बीस में है एक छर चुंबक को किसी चुंबकीय क्षेत्र में लटका दिया जाता है, चुंबक महत्तम बल आघूर्ण अनुभव करेगा जब चुंबकीय अक्ष चुंबकीय क्षेत्र की दिशा से कोण बनाएगा। अब देखिए बल आघूर्ण का फॉर्मूला जो होता है चुंबक के लिए टॉ इक्वल टू होता है एम बी साइन थीटा। अगर हम यहाँ पर यम और बी को कांस्टेंट मान लें तो ये जो अधिकतम बल आघूर्ण है वो थीटा पर डिपेंड करेगा, यानी कि कोण पर। अब साइन में जो अधिकतम मान होता है वो नब्बे का होता है, तो बल आघूर्ण तभी मैक्सिमम रहेगा जब चुंबकीय अक्ष चुंबकीय क्षेत्र की दिशा से नब्बे डिग्री का कोण बनाएगा, यानी कि इसका ऑप्शन जो है सही हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सत्ताईस में क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन ए है tau vector equal to M vector dot B vector गलत है। ऑप्शन बी है tau vector equal to M vector cross B vector, ये सही है। देखिए ऑप्शन बी जो इसके पहले वाला जो आपको objective बताए थे tau equal to M B sine theta, वो क्रॉस को करेंगे तो एम बी साइन थीटा आ जाएगा, तो यानी कि ऑप्शन जो है बी सही हो जाएगा। अट्ठाईस में है चुंबकीय क्षेत्र में किसी चुंबकीय क्षेत्र बी में लटकता हुआ छड़ चुंबक पर बल आघूर्ण द्वारा चुंबकीय क्षेत्र में थीटा कोण बनाने पर कितना कार्य करना होगा, M B one minus cos theta होता है, यानी कि ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे उनतीस में, इनमें से कौन अनुचुंबकीय पदार्थ है। इनमें से कौन अनुचुंबकीय पदार्थ है, ऑप्शन ए ठोस हो जाएगा सही। तीस में है किसी अनुचुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता, किसी पदार्थ की चुंबकशीलता सबसे अधिक होती है। यहाँ पर होना चाहिए था किस पदार्थ की चुंबकशीलता सबसे अधिक होती है, लौह चुंबक पदार्थ का चुंबकशीलता जो है दोस्तों सबसे अधिक होता है, आप लोग पढ़े होंगे, तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा। इकतीस में है प्रतिचुंबकीय पदार्थ का आपेक्षिक चुंबकशीलता कितना होता है, प्रतिचुंबकीय पदार्थ का जो आपेक्षिक चुंबकशीलता है वो एक से कम होता है, यानी कि ऑप्शन जो है सी हो जाएगा सही। बत्तीस में तैतीस, हाँ बत्तीस में है एक पदार्थ है जिसकी चुम, आपेक्षिक चुंबकशीलता एक से कम है तो इसकी चुंबकीय परावृत्ति एक्स होगा। तो देखिए जिसका आपेक्षिक चुंबकशीलता एक से कम होता है उसका चुंबकीय परावृत्ति ऋणात्मक होता है, वो प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहलाता है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा सही। लौह परमाणु है, लौह चुंबकीय जो होता है वो लौह परमाणु होता है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा सही। चौंतीस में इनमें से कौन सा पदार्थ प्रतिचुंबकीय है, तो बिस्मथ जो होता है वो प्रतिचुंबकीय होता है, यानी कि ऑप्शन जो है डी हो जाएगा सही चौंतीस का। तांबा पूछा गया है क्या है, तांबा भी प्रतिचुंबकीय पदार्थ में आया आ जाएगा, इसका भी ऑप्शन ए हो जाएगा सही। छत्तीस में है ताप बढ़ने पर अनुचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय परावृत्ति क्या होती है, तो देखिए क्यूरी का नियम अगर याद याद कीजिएगा तो चुंबकीय परावृत्ति जो होता है ताप का व्युत्क्रमानुपाती होना होता है, यानी कि ताप बढ़ेगा तो चुंबकीय परावृत्ति जो है घट जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो है इसका बी हो जाएगा सही। सैंतीस में है क्यूरी तापक्रम के ऊपर लौह चुंबकीय पदार्थ की प्रकृति क्या हो जाती है, वो अनुचुंबकीय जैसा व्यवहार करेगा, नहीं ऑप्शन ए हो जाएगा।
अड़तीस में है लौह चुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति निरपेक्ष तापक्रम का व्युत्क्रमानुपाती होता है, इस नियम को क्यूरी का नियम कहेंगे, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा सही। उनचालीस में है एक पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति एक्स जब क्यूरी तापक्रम के ऊपर पदार्थ के तापक्रम का व्युत्क्रमानुपाती होता है तब इस नियम को कहते हैं क्यूरी बिन्स का नियम, यानी कि ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चालीस में दिया हुआ यदि एक्स यम यानी चुंबकीय प्रवृत्ति किसी पदार्थ का चुंबकीय प्रवृत्ति हो, हाँ देखिए दिया हुआ है, यदि एक्स यम किसी पदार्थ का चुंबकीय प्रवृत्ति है और तापक्रम टी है तब एक्स यम बराबर सी बटा T minus T T C, जहाँ सी एक कांस्टेंट है और टी सी जो है वो क्यूरी तापक्रम है। इस संबंध को क्यूरी बिन्स का नियम बोलेंगे, यानी कि ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सही। इकतालीस में है किसी पदार्थ की चुंबकन तीव्रता चुंबकीय आघूर्ण के प्रति एकांक आयतन के बराबर होता है। जो चुंबकन तीव्रता होता है वो यम बटा भी होता है, यानी कि आयतन सॉरी चुंबकीय आघूर्ण बटा आयतन, तो आयतन इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, आयतन याद रखिएगा इसका, इकतालीस का सी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, चुंबकन तीव्रता का एसआई मात्रक पूछा है। ऑप्शन ए दिया हुआ है एम्पियर मीटर, ऑप्शन बी है ampere metre square, option C है एम्पियर प्रति मीटर, ऑप्शन डी है एम्पियर प्रति वर्ग मीटर। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी एम्पियर प्रति मीटर। तैंतालीस में है किसी यंत्र को बाहरी चुंबकीय प्रभाव से बचाने के लिए किस पदार्थ से घेरा जाता है? लकड़ी से, लोहा से, सीसा से या रबर से? सही आंसर होगा सी सीसा से। चौवालीस में चुंबकन क्षेत्र की तीव्रता एच के मान में परिवर्तन करने पर चुंबकीय तीव्रता आई में उत्पन्न लैगिंग यानी पश्चता को क्या कहते हैं? तो शैथिल्य कहते हैं। ऑप्शन जो है सी हो जाएगा सही दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे पैंतालीस में, किसी चुंबक में जब सभी परमाणु स्वतः चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में व्यवस्थित हो जाते हैं तो इस स्थिति को क्या कहा जाता है? चुंबकीय संतृप्ति कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन जो है ये हो जाएगा सही। छियालीस में है अस्थायी चुंबक किस पदार्थ का बनाया जाता है? अस्थायी चुंबक जो है लौह पदार्थ का बनाया जाता है, यानी कि ऑप्शन जो है सी हो जाएगा दोस्तों सही। सैंतालीस में है किस पदार्थ का शैथिल्य लोप का क्षेत्रफल सबसे अधिक होगा? ऑप्शन ए है स्टील, ऑप्शन बी है लोहा, ऑप्शन सी है कॉपर और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा स्टील, यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे अड़तालीस में अस्थायी चुंबक बनाने के लिए कौन सा पदार्थ सबसे अधिक अच्छा होगा? नर्म लोहा, स्टील, सख्त लोहा या इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा अस्थायी चुंबक बनाने के लिए जो है स्टील का प्रयोग किया जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा सही। विद्युत चुंबक बनाने के लिए हम लोग नरम लोहा का प्रयोग करेंगे, ये ऑप्शन इसका भी बी हो जाएगा सही। ट्रांसफार्मर का कोड बनाने के लिए कौन सा लोहा का उपयोग करेंगे? तो ट्रांसफार्मर का कोड बनाने के लिए जो है पहला दिया हुआ है लोहा और दूसरा दिया हुआ है अनुचुंबकीय लोहा, तीसरा दिया हुआ है प्रतिचुंबकीय और तीसरा दिया हुआ है लौह चुंबकीय। तो सही आंसर होगा डी लौह चुंबकीय पदार्थ का।
छप्पन में देखिए इक्यावन में क्या क्वेश्चन है, यदि लौह चुंबकीय पदार्थ का चुंबकीय प्रवृत्ति एक्स का मान छः सौ अठहत्तर दशमलव तीन है तो आपेक्षिक चुंबकशीलता का मान क्या होगा। देखिए संकेत में यहाँ दिया हुआ है आपेक्षिक चुंबकशीलता म्यू आर जो होता है वो वन प्लस एक्स एम होता है, तो ये जो एक्स दिया हुआ है इसमें एक जोड़ देंगे तो छः सौ उन्यासी दशमलव तीन होगा, यानी कि ऑप्शन जो है इसका सी हो जाएगा सही दोस्तों। बावन में है अनुचुंबकीय पदार्थ का आपेक्षिक चुंबकशीलता एक दशमलव जीरो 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 दो आठ है तो उसके चुंबकीय प्रवृत्ति का मान क्या होगा। तो इसका सही आंसर देखिए दोस्तों ऑप्शन डी हो जाएगा सही, दो दशमलव आठ गुणे दस पावर माइनस चार। अगला क्वेश्चन है किसी पदार्थ का चुंबकन तीव्रता आई नौ दशमलव छः गुना दस पे पावर पाँच एम्पियर प्रति मीटर है तथा चुंबकन तीव्रता एक दशमलव छः गुना दस पावर तीन एम्पियर प्रति मीटर है तो चुंबकीय प्रवृत्ति क्या होगी। अब देखिए चुंबकीय प्रवृत्ति निकालने के लिए संकेत दिया हुआ है X M equal to I बटा एच, यानी आई तीव्रता और यह जो है चुंबकीय तीव्रता। अगर ये दोनों को डिवाइड हम लोग करते हैं तो इसका सही आंसर दोस्तों आपको मिलेगा ऑप्शन सी छः सौ, ठीक है। चौवन में है किसी पदार्थ की अपेक्षित चुंबकशीलता म्यू आर का मान दिया हुआ छः सौ तो निरपेक्ष चुंबकशीलता का मान होगा। अब देखिए इसमें भी एक संकेत दिया हुआ है कि जो म्यू होता है वो mu naught into mu R होता है। इसमें म्यू जो है वो चुंबकशीलता है, म्यू नोट जो है निरपेक्ष चुंबकशीलता और म्यू नोट अपेक्षित चुंबकशीलता। तो आपसे म्यू नोट का मान पूछा गया, तो अगर म्यू नोट हम लोग निकालेंगे तो म्यू बटा म्यू आर हो जाएगा। अब इसका आंसर जो है आपको मिलेगा सही ऑप्शन सी सात दशमलव पाँच चार गुणे दस पावर माइनस चार हेनरी प्रति मीटर। पचपन में है किसी भी स्थान पर पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुव, चुंबकीय उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा से होकर लंबवत तल को क्या कहते हैं। ऑप्शन ए है चुंबकीय आघूर्ण, बी है चुंबकीय आम्योत्तर, सी है चुंबकीय प्रेरण और डी है इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा चुंबकीय आम्योत्तर यानी कि बी। छप्पन में है इनमें से कौन पृथ्वी का चुंबकीय तत्व नहीं है, दिक्पात कोण, नमन कोण, चुंबकीय आघूर्ण, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक। तो इसका सही आंसर होगा सी, चुंबकीय आघूर्ण जो है पृथ्वी के चुंबकीय तत्व में नहीं आता है, ऑप्शन सी हो जाएगा सही, बाकी तीनों आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे संतावन में क्या पूछा है कि चुंबकीय आम्योत्तर और भौगोलिक आम्योत्तर के बीच का कोण क्या कहलाता है। चुंबकीय आम्योत्तर और भौगोलिक आम्योत्तर के बीच का कोण दिक्पात कहलाता है, यानी कि ऑप्शन जो है ए हो जाएगा सही, इसका ये सही हो जाएगा। अंठावन में है पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र क्षैतिज दिशा के साथ जो कोण बनाता है उसको नमन कोण कहते हैं, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी सही। चुंबक के निरक्ष पर नमन कोण कितना होगा, चुंबक के निरक्ष पर नमन कोण का मान जो है नब्बे डिग्री होगा, यानी कि ऑप्शन जो है सी हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन है चुंबक के ध्रुव पर नमन कोण कितना होगा, तो साठ का ऑप्शन देखिए नब्बे डिग्री हो जाएगा सही सी। इकसठ में निम्नलिखित में से कहाँ पर पृथ्वी के चुंबक क्षेत्र का क्षैतिज घटक नहीं होता है। ऑप्शन ए है चुंबक निरक्ष पर, ऑप्शन बी है चुंबक के ध्रुव पर। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी चुंबक के ध्रुव पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बासठ में दिया हुआ है दो लंबवत समतल के लिए आभासी नमन कोण क्रमशः लेमडा वन तथा लेमडा टू है, तब उस स्थान पर वास्तविक नमन कोण कितना होगा। ऑप्शन देखिए इसका ये हो जाएगा सही, cot square lambda equal to cot square lambda one plus cot square lambda two. तिरसठ में देखिए एक फॉर्मूला दिया हुआ है एक फॉर्मूला दिया हुआ, निम्नलिखित में से कौन सा सूत्र सही है? तो tan lambda tan delta equal to B V बटा बी एच होगा, यानी कि वर्टिकल का चुंबकीय क्षेत्र बटा हॉरिजॉन्टल का चुंबकीय क्षेत्र टेन लेमडा के बराबर होगा, तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट है चुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति एक्स जो है परम ताप टी से किस प्रकार बदलती है? तो ये देखिए क्यूरी का नियम अगर याद कीजिएगा तो एक्स प्रोपोर्शनेट वन बटा टी होता है, यानी कि ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सही, टी इनवर्स हो जाएगा। चौसठ हो गया। पैंसठ में हम लोग देखते हैं पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्ध्वाधर घटक कितना होता है? तो पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्ध्वाधर घटक जो है चुंबकीय निरक्ष पर शून्य हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो है इसका डी हो जाएगा सही। छियासठ में है एक स्थान पर नति कोण साठ डिग्री है, यदि पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक एच है तो संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी? टू एच हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन जो है डी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे सड़सठ में क्या है, एक स्थान पर एक स्थान पर नति कोण तीस डिग्री है तो पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का घटक कितना होगा? ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सही, टू एच बटा रूट थ्री। अड़सठ में है उदासीन बिंदु पर बी बराबर एच होगा, यानी कि ऑप्शन जो है सी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन उनहत्तर जो है विद्युत चुंबक बनाने के लिए उचित पदार्थ रखना चाहिए, निम्न धारणशीलता तथा उच्च निग्राहिता, निम्न धारणशीलता तथा उच्च निग्राहिता, देखिए ऑप्शन जो है डी हो जाएगा सही, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही उनहत्तर का। तो दोस्तों इस वीडियो में आज हम लोग class 12th के फिजिक्स का एनसीईआरटी बुक से पांचवा चैप्टर magnetism का इंपॉर्टेंट objective क्वेश्चन और आंसर देखा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे नेक्स्ट वीडियो के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें, ताकि जैसे ही आपको लिए वीडियो लेकर के आएंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।